नमस्कार जहिंद मेरे प्यारे दोस्तों सुपर इस्टार क्लासेस में स्वागत है आपका आज हम लोग जग्राफी के मोस्ट इंपोर्टन टापिक भारत के प्रमुक राष्टे उद्ध्यानों को डिसकस करेंगे यहां से एक्जाम के लिए जो भी इंपोर्टन प्रसंद बन पूछा जाएगा बहारत में कितने राष्टी उद्ध्यान है दोस्तों तो आपका आंसर हो जाएगा stylish इंप घर खी जितने उद्दो एकसी द्याने वह आई से समस्ते हैं भारत का सबसे प्रसम राष्टे उद्यान कौन सा है इक्वर्टन प्रसंद आपका अश्रकत नेसिं से जाना जाता था तो हैली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था कहने का मींज जो भारत का प्रथम राष्टी उद्यान है उसको हैली नेशनल पार्क भी कहा जाता था लेकिन कब 1936 में आए बात कर लेते हैं दोस्तों भारत का सबसे बड़ा राष्टी उद्यान कौन सा है तो हेमिस राष्टी उद्ध्यान कौन सा हेमिस राष्टी उद्ध्यान भारत का सर्वादिक बड़ा राष्टी उद्ध्यान है आईए next important प्रसंद भारत का सबसे छोटा राष्टी उद्ध्यान कौन सा है साउध वटन राष्टी उद्यान साथी साथ एक प्रस्ण दोस्तों यहां से बनता है विस्व का तैरता हुआ राष्टी उद्यान किसे का जाता है दोस्तों तो केविल लामजाव राष्टी उद्यान मडिपूर में साथी साथ है यह लोग्टक जील के पास इस्तित है आप से प्रसुन पूछा जाएगा केबुल लाम जाओ राष्ट यजिल के पास इस्तित है तो आप का अंसर हो जाएगा लोग्टक जील आई यह next important प्रसुन को डिस्क्स करते हैं देहिंग पटकई राष्टी उध्यान एव कऊंसा है तो राय मोना जो कि कहां इस्टित है असम में और नेगे नेग्फ सेंट इंपरटन कोशिन कीबात करते हैं भारत का सबसे चोटा राष्टी-उद्यान कौन सबसे बड़ा राष्ट्री उध्यान कहां पर तो यह आपका लद्दाक राज में कहां पर है अब या मंता है जाते हैं में और सुन्दरवन राष्टी उद्यान है कहां तो पश्री मंगाल में सेकेंड इंपोर्टन कुश्चन मोस्ट मोस्ट इंपोर्टन कुश्चन बबर सेर एसियार्टिक गिरवन राष्टी उद्यान गुजरात में इस्तित है एक और इंपोर्टन कुश्चन मनता है राष्ट ये उद्यान को एक राष्ट्टी उद्यान में रखा गया उस राष्ट्य उद्यान का नाम क्या है और राश्टी उद्यान साथी साथ भारत का पहला राश्टी उद्यान कौन सा है तो हेली राश्टी उद्यान और इसे 1936 में यह बना कहने का मेंस साथी साथ दोस्तों बन जीर सनचण दिनियम का पारित हुआ तो 1972 में मोस्ट इंपोर्टन प्रसन एक्जाम के लिए यूपिटेट में सरिस्का राश्टी उद्यान कहां इस्तित है दोस्तों तो यह राजिस्तान में इस्तित है जो बागों के सर्चन के लिए चाना जाता है आए बात कर लेते हैं वितरकन का राश्टी उद्यान कहां इस्तित है तो उडिशा में कहां पर इस्तित है उडिशा में नेक्स प् आपका है नौर्थ बटन आईलेंड नेशनल पार्क साती साथ साउध बटन आईलेंड नेशनल पार्क रानी जहासी मरीन नेशनल पार्क यह इंपोर्टन आपके लिए रानी जहासी मरीन नेशनल पार्क कहां इस्तित है तो अंडवा निकोबार दीप परिस्तित है सेकेंड अ बंडवानने को बार दीब समूग में जो प्रमोग राष्टी उद्धान है उस बात को हमने समझा अब नेक्स्ट इंपोर्टन बात है असम राज से आपके इंपोर्टन क्वेश्चन बनते हैं सुपर टेट के लिए यूपी टेट के लिए और मौस्टली यूपी टेट के लि तो असम राज जिसे कौन-कौन से इंपोर्टन क्वेश्चन हैं ये बात समझेंगे ओर रंग राष्टी उद्ध्यान ये भी इंपोर्टन है ना मेरी राष्टी उद्ध्यान ये भी पूछा जाता है देहिंग पट गई राष्टी उद्ध्यान ये असम राज में है और सा वाले गेने के लिए कौन सा राज जाना जाता है असम राज डिब्रू सेकाबा नेशनल पार्क कहां इस्तित है ये भी important question है असम राज में तो यहां से हमें कौन कौन से नेशनल पार्क याद रखने मोशली यहां से प्रस्ण बन जाता है काजी रंगा याद रखना है कहा है असम में डिबुरु से खोबा मानस नामेरी और और औरंग ये काफी इंपोर्टन प्रस्ण है जो असम राज्ज से रिलेटेड हैं अब आए ये बात कर लेते हैं नेक्स मोशली यहां पर किसको सब्चुद्द रखें किया गया है चिसको सरच्थ किया गया तो यहां पर जो आंसर होगा, एक सिंग वाले गेंडे को सरचित किया गया काजी रंगा राष्टी उद्यान में मोस्ट मोस्ट इंपोर्डन कोश्चन अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं राय मोना राष्टी उद्यान कहां इस तितर दोस्तो तो ये भी आपका कहां है असम में यह भारत का एक सोच्छटमा राश्ट्री उद्यान है ये भी इंपोर्डन प्रसन है आपका दूसरा यहां से प्रसन बंता है दोस्तों ये किस राज above तो असमराज back रुन रखना राहा मोना राश्टी उद्यान यह भारत का नभीनतम राष्टी उद्ध्यान कौन सा ये भी प्रस्ण बन सकता है तो रायमोना राष्टी उद्ध्यान अब बात कर लेते हैं कारवेट राश्टी उध्यान कहां इसती थे दोस्तो तो अभी हम लोगों में पढ़ा था जिम कारवेट राश्टी उध्यान ये उत्तरा खंड में है कहां पर है दोस्तो उत्तरा खंड में तो आंसर हो जाएगा उत्तरा खंड और यहां पर किसको सनचि जिएनल पर्क से एक बात याद रखनी है आपको Tiger Project जो भारत में start किया गया था कब 1970 में यह important बात आप याद रखनी है कि Tiger Project भारत में कब लाया गया तो 1973 में और यह संस्था दवार अलाइच किया गया था तो WWF और आप यहां संस्था किस से related है तो आपके IUCN से related है next important बात करते हैं question की नंदन कानन राष्टी उद्यान किस राज में स्थित है दोस्तों तो नंदन कानन राष्टी उद्यान उडिशा में स्थित है सबसे important बात यहाँ पर यहाँ पर white tiger आपको देखने मिलेंगे नंदन कानन में कौन से टाइगर वाइट टाइगर सफेद आपको कह सकते हैं टाइगर देखने को मिलेंगे next important बात करते हैं कौनो राष्टी उद्यान यह कहां इस्थित है तो यह मद्द प्रदेश में और हाली में मोदी जी ने नामी विया से आठ टाइगर को यहाँ संरश्चित किया है कौनो राष्टी उद्यान में अब बात कर लेते हैं दोस्तों next important प्रस्ण की सबसे छोटा राष्टी उद्यान कौन सा भारत का तो आपका south button जो की कहां इस्थित है अन्वान निकोबार south button national park कहां है तो अन्वान निकोबार दीप में इस्थित है अब भारत का सबसे छोटा राष्टी उद्यान है अब एक important question है आपर और बनता एक्जाम के लिए olive ridley turtle को किस राष्टी उद्यान में सरचीत किया गया जोटा इक और जील पूँछी आती है हो यहां पर 無द्यार से तो आप याद रखिए उडीशा राज में कहां पर दोस्तों उडीशा राज में और यहां पर अमेरिका की प्रजाद कछूओं की है जिसे बोलते हैं ओलिव डिले टर्टल को यहां पर संरचित किया गया आए नेक्स प्रसन बात कर नेक्स प्रसन आंद्प्रदेश के अनराश नावली राश्टी उद्यान नागरजुन सागर राश्टी उद्यान पापी कोंडा राश्टी उद्यान काफी एक्जाम में पुछा जाता है पापी कोंडा राश्टी उद्यान किस राज जमेस्तित है तो आंद्प्रदेश में मारुंग बामी राश्टी उद्यान ये भी राज्यमेस्तित है, तो याद रखना मद्धब्र्देश में, मादो राष्टी उद्यान ये भी प्रसंद पूछा गए एकजाम में, सतोपुरा राष्टी उद्यान, पॣन्ना रास्टी उद्यान, और बानदो गड़ राष्टी जो है आपका संजे गांदी राष्टी उद्यान कहां इसते थे तो महाराष्ट में साथी साथ नवे गां राष्टी उद्यान पूछा जाता है ये भी महाराष्ट में है और तंडोबा बोरिवली राष्टी उद्यान तंसा वनजी वभ्यारण आपसे पूछे पूछा जाएगा चंदोली राष्टी उद्यान ये महाराष्ट के नेक्स आपसे सबसे इंपॉर्टन को societies जो एक जाम से पूछ सकते हैं गुज्रात राज के प्रहुड राष्टी उद्यान का उन कॉंसे तो सबसे जादा question जो बनता गिर राष्टी उद्यान इसमें एसियाटिक सेर को इसमें सरचित किया गया है गिर राष्टी उद्यान में साथ ही साथ बात कर लेते हैं गुजरात में बलेक बक नेशनल पार्क भी है और गिर राष्टी उद्यान में किसको बबर सेर को सरचित दिया गया है ये भ गट्टा राष्ट्र इजैन साथिसाथ कार्वेट नेशनल पार्क हम लोग पढ़ चुके हैं टाइगर संरच्फर्त को स το किया गया किस नेखिछित है नेक्स प्रसनाभका करनाटक के प्रमग राष्ट्र इजैन कौन कुछा जाता है किस राज में स्तित है तो आंसर होगा करनाटक में साथी साथ तुंग मंद्रा बन जीव ब्यारण नांगर होल यह खुब पुछा जाता है नांगरो राष्टियों का यहां पर क्या है हम लोग हातियों का जुन भी देख रहे हैं दोस्तों चितर में तो नागरो राष्टियों कwachया है वीक तुम लोग जानी है तितलियों को सनचित किam بنच जीव ब्यारण और बद्रा बन जीव बियारण कहां करनाटक कह रहस्तों साइलेंट वैली कहां इस्तित है तो अभी हम लोग पढ़ चुके थे होट स्पॉट में केरल राज में इस्तित है और यह मोशली जय विवित्ता वाला छेतर है केरल के प्रमुग राष्टी उद्यान कौन कौन से इस बात को भी समझ लेते हैं साइलेंट वैली राष्टी उद नेक्ट बात करिए आप दोस्तों तमिनाडू के प्रमुग राष्टी उद्यान कौन कौन से हैं इस बात को जानना मनार की घण ओखार इसमुद्य ने कहने का बात यहां से इंपोरٹन बात है बनार की खारल राष्ट न कहां बात करें है तो तमीनाडू में Pres बड़ा most most important question exam के लिए ये जम्मु कस्मीर राज में इस्तित है कहां पर जम्मु कस्मीर और डाचिगम राश्टी उद्यान में किसको तो आप यहां पर जो सनच्छित किया गया उसको बोलते हैं कस्तूरी में रखो सासी दासा अदमने डाक्टर सलीम अली राश्टी उद्यान क्रश्णा आपको याद रखना है बड़ मैन आफ इंडिया किसे का जाता है तो डाक्टर सलीम अली को उत्राखंड के प्रमग राश्टी उद्यान कौन कौन से हैं यहां से याद रखना राजजी राश्टी उद्यान मोस्ट इंपोर्टेंट नंदा देवी राश्टी उद्यान यह भी याद रखना है फूलों की गाटी राश्टी उद्यान फ्लाबरा बैली भी याद रखना एकी राष्टी उद्यान एक राष्टेयान कहा है तो नागालेंड में फूलों की गाटि नंदादेवी राजा जी यह उत्राखंड में ऐे उत्रकंड में 3 psychology शाथ बात करते हैं । चागेर गाटि राष्टी उद्यान एयाद से रखना इंद्रावती राश्टी उध्यान तो 36 गड्र राज्य में साथ संधी बात करते हैं मेगालए के प्रमुग क्रभारा राश्टि उध्यान कौनद करते हैं अ leggings दोस्तों राश्टन यह आपका कहां है तो यह आपका राजिस्तान में को बारत पच्छियों का स्वर का जाता है किस राश्टी उद्यान को पच्छियों का स्वर का जाता है most important question है केबला देव राष्ठी उद्धद्यान राजिस्थान में साथ साथ सरिषका राष्टिद्धद्धद्ध कई बार एक जयम में पूछा गया प्रशन है सरिषका राष्ठी उद्ध्द्ध्द्धन कहा है तो राजिस्थान राज में रणम थोर कहा है वाड़ा नेशनल पार्क हीर कंका इसत्फित हैं तो हमाचल प्रदेस में साथ ही साथ एक तो यादी कर चुके Smith हिमाले नेशनल पार्क ये तीन क्वेश्चन बहुत ही इंपोर्टन है आपके यूपी टेट सुपर टेट या अधर एकजाम्स के लिए साथ ही बात कर लेते हैं निकोवार के प्रमुग राश्टी उद्यान काउन काउन से हैं सेडल पीक नेशनल पार्क अधर बटन दिलीब नेशनल पार्क केमबल नेशनल पार्क के निकोवार निकोवार दीव समूगे हैं हम लोग पिछले पड़े भी चुके हैं इनको अधर नाचल प्रदेश में मुक्र आश्टी उद्यान है मॉलिंग नेशनल पार्क और पाक्वी बनजीव अभ्यारन दो य और यदि चैनल परसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें तब तक के लिए नमस्कार